गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज है तीज। आज की शुरुआत करते हैं पूजा पाठ से। तो छत पे मैं आ गई जल चढ़ाने और सूरज भगवान जी भी निकल गए हैं और चिड़ियों की चहचहाने की आवाज़ भी आ रही है, वो सब आप लोगों ने देखा ही होगा। जल चढ़ा के पूजा पाठ करके मैं चली गई नीचे।
Hello, welcome back to my channel kaminivlog। कैसे हैं आप सब? मैं आपकी कामिनी। आप लोग हमेशा खुश रहिए, माता रानी गौरी माता करें, आप लोग हमेशा खुश रहिए। आज क्या है ना कि आज जो मैंने कल बताया था कि मौसम बहुत अच्छा हुआ है, कल का था, लेकिन आज तो जो धूप निकली है वही बारिश आज हुई होती ना तो ज़्यादा अच्छा रहता। और मैं आप लोगों को बता दूं कि फाइनली मैं, मेरा ब्लाउज़ कंप्लीट हो गया। और मैंने तो कल, मुझे तो जो घबराहट हो रही थी ना कि मैं कैसे आ, मतलब कैसे तैयार कर पाऊँगी, क्या होगा, लेकिन सब हो गया। वो होता है ना कि जो सोचो अगर ठान लो तो वो अगर करो तो हो तो जाता ही है। तो मेरा भी ऐसे ही हुआ और मेरा बन गया वो ब्लाउज। और मैंने सोचा ना कि मैं आप लोगों से थोड़ी देर बातें कर लेती हूँ, जब तक नेल पेंट वगैरह लगाती हूँ तब तक आप लोगों से बातें कर लेती हूँ। और आप लोग कब उठे थे वो सरगी खाने? पहले क्या था ना कि मैं सरगी खाने नहीं उठती थी, लेकिन इस बार मैं उठी थी। पहले मैं ग्यारह बजे या फिर साढ़े ग्यारह बजे मैं डायरेक्ट रोटी सब्जी ही खाती थी और वही खा के फिर सो जाती थी, सुबह व्रत रहती थी। लेकिन इस बार क्या था ना कि मैं दो ढाई बजे उठी और पानी मतलब फलाहारी, पानी जो भी फलाहारी रहता है वो मैं की हूँ, और बाकी मैंने कुछ भी अनाज नहीं खाया। और खाना भी नहीं चाहिए क्योंकि मुझे लगता है कि सब लोग बोलते भी हैं बारह बजे बाद तो दूसरा दिन शुरू हो जाता है। पहले के लोग दही चूरा खाते थे, लेकिन नहीं खाना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। आगे आप लोगों की इच्छा। सरगी तो मुझे लग रहा है सब जगह खाई जाती है, क्योंकि आ, क्या होता है कि सरगी खाने से सब लोग बोलते हैं बहुत अच्छा माना जाता है सुबह वाला। और मैं एक चीज़ और बता दूं आप लोगों को, जब मेरी दादी थी ना तो हम लोगों को जगाती थी ज़रूर, और अगर हम लोग उठना नहीं भी चाहते थे तब भी जगाती थी, कहती थी कि उठो उठो, और जब तक नहीं उठते थे पीछे ही पड़ जाती थी। लेकिन वो चीज़ें अभी भी अगर टाइम आता है तो याद आ जाता है दादी बाबा की सारी चीज़ें। तो ऐसे था। उसके बाद से क्या हुआ ना कि पहले जब मेरी दादी व्रत रहती थी तो दही चूरा खाती थी, लेकिन अब सब लोग बोलते हैं कि अनाज नहीं खाया था तो अच्छा ही है।
दही चूड़ा मुझे बहुत पसंद है, ऐसा नहीं है, लेकिन दही चूड़ा, दही खाने से ना अजीब सा हो जाता है, इसीलिए मैं थोड़ा सा दही हमेशा तो नहीं, लेकिन इस बार मेरी भाभी ने बोला कि क्या कहते हैं, इसको थोड़ा सा ही खा लेना, लेकिन खा लेना ज़रूर। तो मैंने क्या किया, ऐसे थोड़ा सा मतलब <laughs> चट किया समझ लीजिए, थोड़ा सा ही। उसके बाद से फिर सुबह उठी, पूजा वगैरह करके। सुबह का पूजा हम लोग क्या है ना कि घर में ही करते हैं, अपने घर में। और पूजा करके फिर उसके बाद से चली गई नीचे, क्योंकि बच्चों का स्कूल था और आज सबका एग्ज़ाम भी है बच्चों का, तो आज सब लोग गए हैं स्कूल। और उसके बाद से फिर नाश्ता वगैरह सबको करवा के फिर मैं ऊपर आ गई। ऊपर आने के बाद फिर मैंने सोचा कि जो मेरा बचा हुआ ब्लाउज़ है उसे मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके बाद से कंप्लीट कर लिया मैंने ब्लाउज़, हो गया मेरा। और शाम को जब मैं तैयार हो जाऊंगी ना तब दिखाऊंगी आप लोगों को, फिर मंदिर जाऊंगी। और मैंने सोचा कि जब तक इधर ये सब काम कर रही हूँ तब तक आप लोगों से थोड़ा सा बातें कर लेती हूँ। और आप लोग कैसे आ, मना रहे हैं teej वो बताइएगा। बच्चों के आने का टाइम हो गया है ना, और घड़ी में बज रहा है दो, तो मैं सोच रही थी कि अब नेल पेंट लग गया है और आलता मैं अभी नहीं लगाऊंगी। मैं सोच रही थी ना कि मैं जब नहा के जब मंदिर जाने का टाइम होगा तब मैं आलता लगाऊंगी, क्योंकि क्या है कि नहा अभी तो नहाना है तो तुरंत ही धुल जाएगा। तो मैं सोच रही थी कि नहा लूँ तब उसके बाद से आलता लगाऊंगी। और चूड़ियाँ वूड़ियाँ सब रख लिए हैं। तो मिलते हैं थोड़ी देर बाद, बच्चों बच्चों को खाना वाना खिला के पिला के फिर उसके बाद से आऊँगी, उनको सुलाऊँगी बाबू को। फिर उसके बाद से जब वो उठेंगे फिर नहा वहा के फिर जाऊँगी तैयार होके मंदिर। मंदिर जाती जाऊँगी, लेकिन हमेशा मैं पास में ही चली जाती थी। देखिए इस बार कहाँ जाती हूँ, आप लोगों को दिखाऊँगी ज़रूर। और चलिए मेरे वीडियो में बने रहिए ऐसे ही।
स्कूल से आने के बाद इन लोगों को खाना वाना खिला के फिर उसके बाद से मैं आ गई ऊपर। मैंने सोचा कि थोड़ी देर सुला दूंगी तो आराम मिल जाएगा, क्योंकि क्या है ना कि स्कूल जाते हैं तो थक जाते हैं, तो मेरा ये मन मन करता है कि थोड़ी देर सुला दें तो आराम मिल जाएगा इनको, इसीलिए मैंने इनको सुला दिया। फिर उसके बाद से एक घंटे मैं भी ये हुआ कि आराम कर लूँ थोड़ी देर। आराम करने के बाद फिर मैं उठी और घड़ी में देखा मैंने साढ़े चार या पाँच लगभग बज रहा होगा। फिर उसके बाद से मैं चली गई नहाने। नहा धोआ के मैं फिर आ गई अपने कमरे में और मैंने उठाया अपना मेकअप बॉक्स। फिर <laughs> मेकअप करने लगी। मेकअप के बिना तो ऐसे लगता है कि त्यौहार सोना सोना लगता है। तो फिर पहले ना, पहले मुझे पसंद नहीं था मेकअप वगैरह, लेकिन धीरे धीरे जब मैं करने लगी तब मुझे अच्छा लगने लगा मेकअप। अब तो इतना अच्छा लगता है कि मैं क्या बताऊँ। और ख़ासकर teej, करवा चौथ, इन सारी चीज़ों पे अगर मेकअप ना करें तो क्या फ़ायदा।
उसके बाद से मैं यहाँ तैयार हो रही थी। उतने में ही क्या हुआ ना कि बाबू उठ गए और उठने के बाद बोल रहे थे कि मुझे भी चलना है और आप कहीं जा रही हो, मेरे बिना चली जाओगी क्या? मैंने बोला नहीं बेटा, मैं आपको लेके चलती हूँ। फिर उसके बाद से तैयार होके फिर मैं आ गई नीचे। नीचे आ रही थी तो बाबू ने कहा कि रुको रुको रुको, मैं एक वीडियो बना लूँ आपका। तो ये वीडियो जो है ना, ये बाबू का बनाया हुआ है और छोटा सा ही था तो मैंने ए, क्या हुआ इसकी स्पीड धीरे कर दी ताकि आप लोग अच्छे से देख लें। फिर उसके बाद से हम लोग बाइक से निकल गए मंदिर। आप लोग टाइम देख रहे हैं, मैंने सोचा कि जल्दी निकल जाऊंगी, लेकिन क्या हुआ कि औरतें अगर तैयार होने लगे ना तो लेट तो हो ही जाता है। मुझे ऐसा लग रहा है कि सात या साढ़े सात बज रहा था। पिछली बार क्या था ना कि मैं दिन में ही पूजा कर ली थी। आप लोग मेरे पिछले वीडियो में जाएंगे ना तो उसमें आप लोग को दिखेगा कि मैं दिन में ही मंदिर पहुंच गई थी तैयार हो यार होके, लेकिन इस बार तो बहुत रात हो गई। वही मैं इनसे बात करके हंस रही थी तो ये बोल रहे थे अगर तुम तैयार होने लगो तो बहुत टाइम लग जाता है। तो यही सब बातें हो रही थी। फिर उसके बाद से मंदिर पहुंची। पहले तो मैं रास्ते में थी ना तो मुझे लगा कि लग रहा है कि आज तो मंदिर में कोई होगा ही नहीं है, सिर्फ मुझे ही पूजा करना रहेगा। लेकिन जब मैं मंदिर पहुंची तो क्या बताऊं, इतनी भीड़ थी, इतनी भीड़ थी कि क्या बताऊं। आप लोग देख ही सकते हैं, इधर आप लोगों को कम ही लोग दिख रहे होंगे। तो मैंने सोचा कि यहाँ बैठ के मैं दिया जला लेती हूँ। फिर एक आंटी बोली कि बेटा उठ जाओ, नहीं तो रास्ते में दिया पड़ रहा है। फिर मैं वहाँ से उठी, मैं वही खड़ी होके देख रही थी मैं किधर जाऊँ जहाँ मैं दिया जला पाऊँ, जहाँ मैं पूजा कर सकूँ। फिर किसी तरह से मैं अंदर घुसी। फिर उसके बाद से अंदर गौरी माता को श्रृंगार वगैरह सारा चढ़ाया, फिर शंकर जी की पूजा की। फिर उसके बाद से मैं इधर किनारे ना इस तरफ आके मैंने दिया जलाया और आप लोग देख ही रहे होंगे। चारों तरफ दरवाज़ा था और चारों तरफ लोग खड़े थे, चारों तरफ भीड़ थी। और मंदिर ऐसा नहीं है सिर्फ शंकर भगवान जी का ही है, यहाँ पे शनि भगवान जी और गौरी माता और क्या कहते हैं हनुमान जी और काली माता। जगह जगह जाके अगर मैं वीडियो बनाऊंगी ना तो बहुत बड़ा हो जाएगा।
हाँ, तो जल वल ले वही पानी वानी भरे गए।
यहाँ पे ना किसी किसी घर के जैसे क्या है कि तीन चार लेडीज़ साथ में, जैसे क्या है अगर एक सास थी तो दो बहुएँ, एक सास तीन बहुएँ ऐसे थी तो बहुत अच्छा लग रहा था। आरती कर रही थी सब लोग साथ में। जब ढेर बहुत ढेर सारी लेडीज़ होती हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं। अब आ, कोशिश करेंगे कि अगली बार से सबको साथ में लेके जाएं, अगल बगल अपने फुआ वुआ को भी अगर हो पाया तो ज़रूर लेके जाऊंगी और पैदल जाऊंगी, क्योंकि थोड़ी दूर से जाना ही पड़ेगा तो क्या हुआ, लेकिन जाऊंगी सबको साथ में लेके। जब मैं वहाँ देख रही थी ना, फैमिली फैमिली पूजा कर रही थी तो बहुत अच्छा लग रहा था मुझे। और आप लोग आरती जो सुन रहे थे ना, तो मुझे लग रहा है कि उनके घर में ससुर उनकी आरती गा रहे थे और चाहे बहू या बेटियां ऐसे तीन चार लेडीज़ मिला के पूजा कर रही थी, तो मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि क्या ही बताऊं।
तब कैसे जाएगा? अरे बाप छः आ जाओ आ जाओ।
एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता दूं जो कि बहुत अच्छा लगा मुझे वहाँ जाके, बहुत अच्छा भी लगता है। मैं पहले भी गई हूँ, ऐसा नहीं है पहली बार गई हूँ। ये जो मंदिर है ना, ये नदी के किनारे पे है और यहाँ पे यहाँ पे भी सब लोग दिया हुआ जला रहे थे, तो मैं यहाँ भी आई और पूजा और दिया मैं जलाई। यहाँ का जो व्यू था, जो नज़ारा था, वो तो बहुत ही अच्छा था। और मैं वही इनसे कह रही थी कि बहुत अच्छा लग रहा है, तो बाबू कह रहा कह रहा था कि उस पार बहुत दूर है क्या, दूसरा देश है क्या, मतलब उसको ऐसा लग रहा था कि नदी के उस पार कोई और देश है। तो मैंने बोला नहीं, कह रहा था गोरखपुर उस पार है। मैंने बोला नहीं, अपना ही है इधर जहाँ पे हम लोग हैं। तो ऐसे में मुझे सबसे अच्छा पूजा करके यहीं पे लगा मुझे। आप लोग देख ही सकते हैं, रात बहुत हो गई थी, नहीं तो और ही अच्छा लगता। यहाँ मुझे बहुत अच्छा लग रहा था और मैंने इनसे बोला भी कि नदी के किनारे पे मंदिर है तो बहुत सुंदर लग रहा था। और ये नदी के किनारे से मंदिर ऐसे पूरा दिख रहा था शंकर भगवान जी का, तो मैंने ऐसे क्लिप रिकॉर्ड कर लिया। उसके बाद से ऐसे छोटे-छोटे करके ना, ये देखिए यहाँ पे भी बहुत सारे मंदिर थे। उसके बाद से मैं आ गई घर, और घर में सुबह चार बजे जब मैं उठी तब ये फल और श्रृंगार का सामान मैं छूती हूँ।
मतलब सुबह छू के इसको दान किया जाता है। और वीडियो कैसा लगा एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि क्या होता है ना कि आप लोगों के कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बना के बहुत अच्छा लगता है, बनाने में भी अच्छा लगता है। तो इसे आप लोग शेयर ज़रूर करिएगा। Bye bye.